सो नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Shyam Education world YouTube channel में। दोस्तों, अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हैं जो पॉलिटेक्निक कोर्स में एडमिशन लिया है और आपको Electrical Engineering ब्रांच मिला है, तो आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि polytechnic electrical engineering 1st semester में कौन कौन से सब्जेक्ट्स को पढ़ने होंगे, कौन कौन से नए सब्जेक्ट को शामिल किया गया है और कौन कौन से सब्जेक्ट को आपको पढ़ना होगा, इसके बारे में ए टू जेड पूरी जानकारी दूंगा। सो आइए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, जब भी आप किसी इंजीनियरिंग कोर्स को करते हैं, चाहे वो पॉलिटेक्निक हो चाहे वो बीटेक हो, तो उसमें जो आपको पढ़ाई करनी होती है वो सेमेस्टर वाइज चलती है। मतलब प्रत्येक छः सेमेस्टर में आपका एग्जाम कराया जाता है, अर्थात एक साल में आपको दो सेमेस्टर का एग्जाम देना होता है। तो इसी प्रोसेस को हम सेमेस्टर एग्जाम बोलते हैं। तो जब भी आपका एडमिशन पॉलिटेक्निक कोर्स में होगा तो आप सबसे पहले फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेंगे और फर्स्ट ईयर में आपको दो सेमेस्टर का एग्जाम देना होता है, एक फ़र्स्ट सेमेस्टर और एक सेकेंड सेमेस्टर। ये दोनों सेमेस्टर को अगर आप क्लियर कर लेते हैं तो आप पूरे फर्स्ट ईयर को क्लियर किए हुए माने जाएंगे। तो आइए अब बात करते हैं आपको फ़र्स्ट सेमेस्टर में टोटल कितने सब्जेक्ट को पढ़ने होंगे। तो अगर आप एक Electrical Engineering के स्टूडेंट हैं तो टोटल आपको फ़र्स्ट सेमेस्टर में फाइव सब्जेक्ट पढ़ने होंगे। फाइव सब्जेक्ट का एग्जाम आपको देना होगा और जिसमें आपका एक सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल होगा। तो कौन कौन से सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल होगा और कौन कौन से सब्जेक्ट का एग्जाम होगा, आइए इसके बारे में जानते हैं। तो सबसे पहला जो हमारा सब्जेक्ट होगा इसमें वो है कम्युनिकेशन स्किल फर्स्ट। ये सब्जेक्ट आपका टोटल इंग्लिश बेस पे आधारित है। ये सब्जेक्ट आपके इंजीनियरिंग के क्षेत्र में कम्युनिकेशन स्किल काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से और आपके फ्यूचर के दृष्टिकोण से भी। और इस सब्जेक्ट का पेपर आपका टोटल पचास नंबर का होता है, जिसमें आपको पास होने के लिए मिनिमम सत्रह नंबर लाने होंगे। अगर आप सत्रह से कम नंबर लाएंगे तो आपका इस सब्जेक्ट में बैक लग जाएगी, जिसका आपको फिर से एग्जाम देना होगा। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। दूसरा सब्जेक्ट है आपका वो है अप्लाइड मैथमेटिक्स फर्स्ट। इसका भी पेपर आपका पचास नंबर का होता है और पचास नंबर में पासिंग मार्क आपका सत्रह नंबर होता है। अगर आप सत्रह नंबर ला देंगे तो आप इस सब्जेक्ट में पास माने जाएंगे। इसके अलावा तीसरा सब्जेक्ट जो हमारा है वो है अप्लाइड फिजिक्स फर्स्ट। इसका भी पेपर आपका पचास नंबर का होता है, जिसमें आपको पास होने के लिए मिनिमम सत्रह नंबर लाने होंगे। इसके अलावा चौथा सब्जेक्ट जो हमारा होगा वो है अप्लाइड केमिस्ट्री। इसका भी पेपर आपका पचास नंबर का होता है, जिसमें आपको पास होने के लिए मिनिमम सत्रह नंबर लाने होंगे। तो दोस्तों ये सभी सब्जेक्ट जो आपको दिख रहा है applied physics, applied chemistry, applied mathematics, ये आपके इलेवंथ और ट्वेल्थ के सिलेबस के आधारित मिल जाएगी। मतलब जो जो चीज आपको इलेवंथ ट्वेल्थ में पढ़ाई गई है उसी चीज को इसमें थोड़ा बहुत एक्सपेंड करके पढ़ाया जाता है। इसके अलावा पांचवा सब्जेक्ट हमारा जो सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे बेहतरीन सब्जेक्ट है वो है हमारा इंजीनियरिंग ड्राइंग फर्स्ट। दोस्तों अक्सर स्टूडेंट इस सब्जेक्ट को नहीं पहचान पाते हैं क्योंकि इससे पहले इस सब्जेक्ट को उन्होंने कभी पढ़ा नहीं होता है। वैसे अगर देखा जाए तो ये सब्जेक्ट थोड़ा सा कठिन होता है, बट उतना भी कठिन नहीं होता है। दोस्तों अगर आपको इंजीनियरिंग ड्राइंग का कोई भी क्वेश्चन जो आपको परेशान करता हो तो आप उसे यूट्यूब पर सर्च करके देख सकते हैं। आपका यूट्यूब पर इंजीनियरिंग ड्राइंग का एक एक क्वेश्चन का वीडियो मिल जाएगी, आप वहां से जाके इजीली देख सकते हैं और अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। इस सब्जेक्ट की बात करें तो इस सब्जेक्ट का क्वेश्चन पेपर आपका साठ नंबर का होता है, जिसमें आपको पासिंग मार्क्स बीस नंबर लाने होंगे, तभी आप इस सब्जेक्ट में पास हो पाएंगे। अगर आप बीस नंबर से कम लाते हैं तो आपका इस सब्जेक्ट में बैक लग जाएगा, फिर से आपको पेपर देना होगा।
इसके अलावा Electrical Engineering के स्टूडेंट को कोई रिटन एग्जाम नहीं देना होता है, सिर्फ ये पांच सब्जेक्ट का आपको रिटन एग्जाम देना होगा, जिसमें पहला है कम्युनिकेशन स्किल फर्स्ट, दूसरा है अप्लाइड मैथमेटिक्स फर्स्ट, तीसरा है अप्लाइड फिजिक्स फर्स्ट, चौथा है अप्लाइड केमिस्ट्री और पांचवा है इंजीनियरिंग ड्राइंग फर्स्ट। इसके अलावा Electrical Engineering के स्टूडेंट को दो सब्जेक्ट और पढ़ना होता है जो आपका सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिकल बेस पे आधारित है। इसका कोई रिटन एग्जाम नहीं होता है, इसका सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिकल होता है, जिसमें पहला सब्जेक्ट हमारा जो है वो है बेसिक्स ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, जिसे शॉर्टकट में बीआईटी के नाम से जानते हैं। इसमें आपका ओनली प्रैक्टिकल होता है, इसमें कोई रिटन एग्जाम नहीं कराए जाते हैं। उसके बाद दूसरा हमारा जो है जनरल वर्कशॉप प्रैक्टिस फर्स्ट, इसमें भी आपका कोई रिटन एग्जाम नहीं होता है, इसमें भी आपका ओनली प्रैक्टिकल और वाइवा कराए जाते हैं। इसमें आपको जॉब बनानी पड़ती है लकड़ी की साइज को काटकर और उसी के आधार पर आपका नंबर मिलता है। तो ये पांच सब्जेक्ट का आपका पेपर होगा और ये आपका ये दो सब्जेक्ट जो आपका है बेसिक्स ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और जनरल वर्कशॉप प्रैक्टिस फर्स्ट, ये दो सब्जेक्ट का आपका ओनली प्रैक्टिकल होगा। तो मतलब आपको Electrical Engineering के फ़र्स्ट सेमेस्टर में टोटल आपके सेवन सब्जेक्ट होंगे, जिसमें आपका दो सब्जेक्ट का ओनली प्रैक्टिकल होगा और पांच सब्जेक्ट का आपका एग्जाम देना होगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि ये polytechnic electrical engineering 1st semester से रिलेटेड सिलेबस के बारे में वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो please like and subscribe this channel. Thanks for watching video. मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।